आज की वीडियो में हम बहुत ही आसान वीट डोसा यानि गेहूं के आटे से डोसा बना कर तयार करेंगे। अगर आपका भी परांठे और रोटी से कुछ डिफरेंट बनाना चाहें तो ये वीट डोसा एक बहुत ही अच्छी आप्शन है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें डालें तक रीबन एक तिहाई चमच नमक और इसमें एक छोटा चमच या एक पैकिट इनो डालकर अच्छे से मिला दें। इनो हमें बाजार में से किसी भी क्रियाने या मैडिकल शॉप से अराम से मिल जाती है। इस मिक्षन में हम पानी डालकर आटे में अच्छे से मिला देंगे। वीट डोसा परफेक्ट बनाने के लिए हमें डोसा बैटर को लंप्स फ्री बनाना है। बढ़िया बैटर तयार करने से ही डोसे भी एकदम बढ़िया बन कर तयार होंगे। परफेक्ट डोसा बनाने के लिए बैटर इतनी पतली कंसिस्टेंसी का होना चाहिए इसे हम 5-7 मिनट के लिए अलग रखतेंगे इतनी देर में हम डोसे का मसाला यानि स्टफिंग तयार कर लेंगे जिसके लिए एक गरम पैन में 1-2 चमच रिफाइन डॉल डाले तेल गरम होने पर इसमें डाले 8-10 कड़ी पत्ते आधा चमच राई एक चुथाई चमच हींग और आधा चमच जीरा डाल कर थोड़ा भून ले अब इसमें डाले बारी काटी हुई 5-6 लहसुन की कलिया और बारी काटी हुई 1-2 हरी मिर्च डाल कर थोड़ा भून ले अब इसमें एक बारी काटा हुआ पयास डाल कर थोड़ा भून ले इस रेशेपी में हम बहुत कम मसालों का इस्तेमाल करेंगे जिसमें हम डाल रहे हैं 1-4 चमच या स्वाद नुसार नमक एक चुथाई चमच लाल मिर्ची पाउडर और एक चुथाई चमच काली मिर्ची पाउडर डाल कर अच्छे से मिला दे इस डोसे के स्टफिंग में हमने लहसुन का भी इस्तेमाल किया है लेकिन अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसे आप स्किप्ट कर सकते हैं अब हम इसमें तीन मीडियम साइज उबले हुए आलू मैश करके मिला देंगे तक्रीबन दो से तीन मिनिट पकाने पर डोसे के स्टफिंग बनकर तयार है अब दोसे पकाने के लिए गैस पर तवा गरम करें और तवा गरम होने पर गैस सिम पर कर दें तवे पर थोड़ा आल ब्रश करें तेल को हलके हाथों से कपड़े के साथ पॉंच दें अब इस पर थोड़ा पानी का छीटा दें और इसे भी हलके हाथों से कपड़े के साथ पहुंच दे अब हम इस पर डोसा बनाएंगे जिसके लिए इस तरह से तयार किया हुआ बैटर तवे पर डाले और इस तरह से फैला दे डोसे का बैटर डालते वक्त गैस सिम पर ही रखें जब बैटर अच्छे से फैल जाए तब गैस मीडियम पर सेट करके डोसा पकाएं जब डोसा थोड़ा पका हुआ सा नजर आने लगे तब इस पर थोड़ा ओयल प्रश कर दें डोसे के किनारियों पर भी थोड़ा ओयल लगा दें डोसे को इस तरह से उठा कर हम नीचे से भी चक कर लेंगे कि डोसा कितना पक गया है आम तोर पर डोसा सिर्फ एक ही तरफ से पकाया जाता है लेकिन हम इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी पका लेंगे अगर आप इसे सिर्फ एक ही तरफ से पकाना चाहें तो कुछ और देर के लिए सेक लगवाएं कुछ सेकंड सेक लगवाने पर हम इसे फिर से पलट देंगे अब हम इस पर तयार की हुई आलू की स्टफिंग रखेंगे स्टफिंग हमें डोसे की मिडल में इस तरह से रखनी है अब हम डोसे को दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डोसा कितना क्रिस्पी बन कर तैयार हुआ है वीट डोसा सर्फ करने के लिए तैयार है इस मज़ेदार और क्रिस्पी वीट डोसा को अपने पसंद की चटनी या सामबर के साथ सर्फ करें अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे दिया लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और रोज एक नई रैसेपी वीडियो देखने के लिए साथ दिये बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आप मेरी हर नई वीडियो ज़रूर देख पाएं धन्यवाद